हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है electric work centre YouTube channel में। दोस्तों आज की वीडियो में देखेंगे, जानेंगे किसी भी कंपनी का आपका Celling fan का कॉइल जो होता है उसको किस तरह से कंटिन्यूटी करते हैं कि ख़राब है या सही है, चाहे तीन Wire निकला हो या चार Wire हो, चाहे हाई स्पीड का फ़ैन हो, किस तरह से इसको चेक करते हैं। आपको इस वीडियो में A to Z cumpleat दिखलाया गया है, बतलाया गया है। अगर आप ये जानना चाहते हैं किसी भी फ़ैन का कॉइल का कंटिन्यूटी कैसे करें Celling fan का, तो आप इस वीडियो को A to Z cumpleat पूरा ध्यान से देखिए, सुनिए, समझिए। उसके बाद आपके मन में किसी भी तरह का डाउट है, सवाल है, सुझाव है तो नीचे कॉमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। तो जैसे कि हमारे पास ये Celling fan है और आपका किसी भी कंपनी का हो सकता है, सभी कॉइल में से आपका तीन या चार Wire निकलता है। तो इसके अंदर से हमारा तीन Wire निकला हुआ है। जैसे रेड कलर का हमारा कॉमन है जो कॉइल से निकला हुआ है, कॉइल से एक येलो निकला है जो रनिंग है और इसी के साथ एक कंडेंसर यानी कैपेसिटर का Wire का कनेक्शन है और उसके बाद एक और कैपेसिटर का Wire जो है ब्लू कलर का Wire निकला है कॉइल से, उसके साथ कनेक्शन है। सबसे पहले यहाँ पे Wire को हम खोल लेते हैं और यहाँ पे सबसे पहले सीरीज Wire लेंगे, यानी Series testing bulb holder यहाँ पे लेने वाले हैं। इस तरह से हमने Series testing बल्ब होल्डर को बनाया हुआ है, जिससे हम लोग कहीं पे भी किसी भी फ़ैन को ईजिली चेक कर सकते हैं या जो भी सीरीज पे हमें चेक करना हो ईजिली टेस्ट कर सकते हैं किसी पार्टी के यहाँ या कहीं पे भी। बस एक बोर्ड के थ्रू हमें पावर सप्लाई इसके अंदर देना होता है। यहाँ पे हमने इसके अंदर पावर सप्लाई दे दिया। अब यहाँ पे चेक करेंगे आपस में सबसे पहले, तो यहाँ पे हमारा बल्ब जल रहा है। अब यहाँ पे कॉइल को हम चेक करेंगे, ध्यान से देखिएगा, रेड कलर का Wire और यहाँ पे ब्लू कलर के Wire दोनों में टेस्ट कर रहे हैं, कंटिन्यूटी नहीं बता रहा है। यहाँ पे रेड और येलो से चेक कर रहे हैं, कंटिन्यूटी नहीं बता रहा है।
तो बॉडी से भी देख लेते हैं।
येलो और ब्लू से भी कंटिन्यूटी नहीं बता रहा है। अब बॉडी से देख रहा है, बॉडी से यहाँ पे ब्लू से हमारा बता रहा है, यानी बॉडी टच है, यानी बॉडी लीकेज है ब्लू वाला Wire से।
ये बॉडी से हमारा बता रहा है।
यहाँ पे कैपेसिटर को चलिए चेक कर लेते हैं, दोनों Wire में इस तरह से टच कर दिया और उसके बाद यहाँ पे शॉर्ट लगाएंगे। तो यहाँ पे हल्का सा शॉर्ट होगा, आवाज़ भी करेगा। जैसे यहाँ पे जो कैपेसिटर है वो हमारा सही है। तो यहाँ पे सबसे पहले series continuity test bulb holder को हटाएंगे और उसके बाद यहाँ पे फ़ैन के अंदर तीन हमारे बॉडी के स्क्रू होते हैं, बाकी छः यहाँ पे छोटा-छोटा फ़ैन की ब्लेड के लिए होता है। तो यहाँ पे बॉडी स्क्रू जो है उसको खोल लिए हैं और फ़ैन वाला ब्लेड का जो स्क्रू है उसको खोलने की कोई ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे जो कंडेंसर क्लिप है इसको भी खोल लेते हैं और इसके बाद इसको खोलने के लिए क्या करेंगे, इसको उल्टा करके इस तरह से ठोकेंगे और ये निकल जाएगा। यहाँ पे लूज हो गया तो Wire को हम सीधा कर लेते हैं ताकि Wire हमारा कटे नहीं। और उसके बाद दोनों साइड से स्क्रू ड्राइवर लेकर के इस तरह से करेंगे तो ये निकल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा हैमर लेंगे और इसको थोड़ा सा मारेंगे तो ये लूज होकर के ये वाला भी लूज हो जाएगा, तो इसको भी निकाल देंगे। उसके बाद यहाँ पे इसको निकालेंगे, ये ज़्यादा टाइट है तो थोड़ा सा स्क्रू ड्राइवर हम यहाँ पे लेते हैं और इसके अंदर डाल करके इस तरह से मारेंगे तो ये निकल जाएगा। अगर ज़्यादा टाइट है तो शाफ्ट का इस्तेमाल कीजिए ताकि बॉडी क्रैक नहीं हो, इस बात को भी ध्यान में रखना है। यहाँ पे देखेंगे तो Wire जो है यहाँ पे जला हुआ है, यानी यहाँ पे शॉर्ट लग गया। ये किस कारण होता है? एक हाई वोल्टेज के कारण होता है, दूसरा हाई वोल्टेज पे जल भी जाता है कभी-कभी Fan, और एक हमारा यहाँ पे हीट यानी ज़्यादा हीट हो जाता है उस कारण भी होता है। तो ये दो तरह के प्रॉब्लम में इस तरह से आते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे जो Wire है सबको थोड़ा सा हमने यहाँ पे निकाल देते हैं और चेक करेंगे यहाँ पे कंटिन्यूटी कि Coil हमारा सही है या नहीं है। जैसे यहाँ पे जला हुआ है तो हमारा Coil बचा है या Coil को हमें वाइंडिंग करना होगा यानी रिवाइंडिंग करना होगा। तो Wire को यहाँ पे निकाल लिया। ब्लू वाला जो Wire है वो कट नहीं हुआ है, दो ही Wire हमारा यहाँ पे जला हुआ था। यहाँ पे स्लिप से Wire को और निकाल दिए हैं, इसको भी यहाँ पे हम निकाल लेते हैं अच्छी तरह से, ताकि और यहाँ पे ध्यान रहे ऐसा नहीं कि स्क्रू ड्राइवर है तो हमारा जो Wire है काफ़ी पतला होता है, पैंतीस नंबर होता है, ऐसा नहीं कि वो हमारा डैमेज हो जाए, इस बात को भी ध्यान में रखना है। यहाँ पे Wire को हम निकाल लिए हुए हैं। Wire को निकालने के बाद यहाँ पे हम माचिस का इस्तेमाल करेंगे। आप चाहें तो लाइटर का इस्तेमाल कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि इसके ऊपर जो Wire रहता है इसके ऊपर एनामल होता है, तो थोड़ा सा उसे जलाएंगे तब जाके कंटिन्यूटी हम यहाँ पे चेक कर पाएंगे। जैसे Wire को थोड़ा-थोड़ा मुंह जो है उस पर थोड़ा सा जला देते हैं। आप लाइटर का इस्तेमाल कर सकते हैं, हम माचिस का इस्तेमाल यहाँ पे कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमारा तीन Wire था, तीनों को थोड़ा-थोड़ा हमने यहाँ पे जला लिया है, जिससे एनामल जो है इसके ऊपर का वो जल गया, जिससे हम यहाँ पे चेक करेंगे कंटिन्यूटी तो आसानी से हमारा कंटिन्यूटी बताएगा। यहाँ पे सीरीज बल्ब होल्डर फिर से लेते हैं और यहाँ पे देखिएगा ध्यान से, जैसे ये हमारा जल रहा है बल्ब होल्डर। अब यहाँ पे ये हमारा ऊपर वाला रनिंग का होता है और अंदर वाला Coil स्टार्टिंग का होता है, बहुत से कंपनी में चेंज होता है। तो यहाँ पे हम रनिंग को देख रहे हैं तो कंटिन्यूटी प्रॉपर और सही तरह से बता रहा है। बॉडी से भी हमारा इस ये लीकेज नहीं है, यानी बॉडी से भी हमारा सही है, यानी रनिंग Coil जो ऊपर का है वो सही है हमारा। अब चलिए हम यहाँ पे स्टार्टिंग जो है उसको चेक करते हैं। एक तो ये ब्लू वाला Wire और एक ये ये हमारा जल रहा है, इसको ये देखिए बीच में चिंगारी भी रहा है, अगर आप ध्यान से देखेंगे यहाँ पे तो ये हमारा जला हुआ है, ये कभी रिपेयर नहीं हो सकता है, ये शॉर्ट है, इसे वाइंडिंग ही हमें करना होगा। अब यहाँ पे इस Fan के अंदर हमारा चार Wire निकला हुआ है और ये हाई स्पीड का है, छोटा ब्लेड है, इससे पहले वाला बड़ा ब्लेड का था। तो यहाँ पे इसके अंदर चार Wire निकला हुआ है। देखिए कुछ नहीं होता है, तीन Wire ही बेहतर होता है, क्योंकि जो दो Wire रहता है कॉमन कर दिया जाता है, चाहे अंदर कीजिए, जैसे इस Coil में आप देखेंगे तो रेड कलर का जो Wire है वो कॉमन है, अंदर ही Coil से इसको आपस में कनेक्ट कर दिया गया है। कंपनी कभी भी जो रहता है ओरिजिनल वाइंडिंग वो आपका तीन ही Wire निकलता है, अंदर ही कॉमन कर देता है रनिंग स्टार्टिंग मिला करके। यहाँ पे क्या होता है, चार Wire उसी टाइम निकलता है, जैसे हम हुए या कोई भी मिस्त्री अगर वाइंडिंग करता है तो तीन Wire नहीं निकालना चाहता है, चार Wire निकाल देता है। तो यहाँ पे चलिए चेक करते हैं। तो यहाँ पे हमारा Fan चल नहीं रहा है, एक में पूरा बल्ब जल रहा है, तो यानी एक Coil हमारा शॉर्ट है।
तो यहाँ पे बॉडी से भी हम चेक कर रहे हैं तो बॉडी से भी ये लीकेज नहीं है, यानी बॉडी से नहीं बता रहा है, एक Coil हमारा शॉर्ट बता रहा है। तो यहाँ पे इसे चलिए सभी Wire को हटा देते हैं और यहाँ पे कैपेसिटर ज़रूर चेक करेंगे। जैसे कैपेसिटर को यहाँ पे चेक कर लेते हैं, कैपेसिटर हमारा यहाँ पे सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, इसको हटा लेंगे। उसके बाद यहाँ पे जो ये Wire है, ये येलो कलर का दोनों Wire है, कंटिन्यूटी प्रॉपर तरह से बता रहा है, बॉडी से भी नहीं है, लेकिन ये फुल बता रहा है रेड वाला, जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए। जैसे हम आपको यहाँ पे एक Coil को दिखलाते हैं, ये वेंडिंग हम किए हुए हैं, अभी न्यू है। तो यहाँ पे ये देखिए, ये जल रहा है, स्लो बल्ब जलता है। कभी भी जो आपका Coil है उसके अंदर मैग्नेट हो जाता है, रेजिस्टेंस हो जाता है, तो स्लो जलेगा। तो स्लो जलना चाहिए, फास्ट नहीं जलना चाहिए। बॉडी से लीकेज नहीं है, लेकिन इसमें रेजिस्टेंस नहीं है, तो इसके Coil में प्रॉब्लम है, या तो शॉर्ट हो सकता है या तो जला हुआ भी हो सकता है। तो यहाँ पे Fan को खोल लेते हैं हम, जिस तरह से उस Fan को ओपन किए थे उसी तरह से इसको भी ओपन करेंगे। लेकिन इसके अंदर जो Coil रहता है हाई स्पीड का, थोड़ा सा वेल्डिंग करने का चेंज हो जाता है। जैसे यहाँ पे आप देखेंगे तो इसके अंदर कुछ अलग तरह से है और ये हमारा Fan है। तो इसके अंदर Coil तो साफ दिख रहा है, ये कई बार रिपेयर भी हुआ है, लेकिन इसके अंदर कहीं पे तो शॉर्ट है, हमें अच्छी तरह से देखना चाहिए। जैसे यहाँ पे देखेंगे तो ये जला हुआ है, जैसे यहाँ पे आप देखेंगे तो ये Coil हमारा जल गया है। तो इसे भी हम वेल्डिंग ही करेंगे, रिपेयर नहीं करेंगे, क्योंकि पहले ही बहुत बार ये रिपेयर हो गया है, ये अच्छी तरह से नहीं चलेगा, तो हम इसे वेल्डिंग करने वाले हैं। तो वेल्डिंग की वीडियो मैं आगे आपको वीडियो में अपलोड करूंगा और उसमें मैं दिखलाऊंगा किस तरह से वेल्डिंग आप कर सकते हैं Celling fan का। इसी तरह से बहुत से Fan का Coil जो होता है वो जल जाता है। जैसे ये बीच वाला जो Coil है जल गया है, ओवर हीट होकर के जला है, ये ज़्यादा वोल्टेज पे होता है। कुछ में एक Coil जलता है, जैसे एक ये Coil है आपस में शॉर्ट कर गया है, यानी दो Coil एक पास, तो इसको रिपेयर तो हम कर सकते हैं लेकिन उसमें स्पीड नहीं होगा। अगर बॉडी से लीकेज है तो भी आपका Fan का Coil का वेल्डिंग करना पड़ता है, अगर जल जाए तो भी Coil की वेल्डिंग करना पड़ता है। कोई एक Coil बस्ट मार जाए तो भी वेल्डिंग करेंगे तभी फ्रेश चलेगा। अब यहाँ पे आप अच्छी तरह से समझ लीजिए, जो Fan का Coil होता है उसकी कंटिन्यूटी किस तरह से प्रॉपर होती है, सही होती है। सबसे पहले यहाँ बल्ब जो है हमारा पूरा तरह से जल रहा है, वो कितना पे जल रहा है ये अच्छी तरह से आप देख लीजिए। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यूटी चेक करेंगे, जैसे ग्रीन से ब्लैक हो गया, रेड से आपका ग्रीन हो गया, रेड से ब्लैक हो गया। तो यहाँ पे बल्ब आपका स्लो जल रहा है, यानी रेजिस्टेंस है। अब यहाँ पे हम चेक करेंगे कि किस में कैपेसिटर लगेगा। सबसे स्लो जिसमें जलता है, जैसे इस दोनों में सबसे स्लो जल रहा है, तो एक हमारा रनिंग है, एक हमारा स्टार्टिंग है। तो सबसे पहले कैपेसिटर हमारा इसी दोनों Wire पे होता है। और यहाँ पे रेड से क्या है कि दोनों में हमारा तेज जल रहा है, यानी सबसे स्लो से थोड़ा तेज, तो यहाँ पे रेड हमारा कॉमन हो गया। यहाँ पे देखेंगे रेड से ग्रीन, ग्रीन थोड़ा स्लो जल रहा है, लेकिन यहाँ पे जब हम चेक कर रहे हैं रेड से ब्लैक तो ये थोड़ा ज़्यादा जल रहा है। तो हमारा जो ब्लैक है वो रनिंग है। कभी भी जो मेन पावर सप्लाई हमारा न्यूट्रल फेस आएगा वो ब्लैक और रेड पे जाएगा।
और जो हमारा ये ग्रीन है ये हमारा स्टार्टिंग है, यानी दोनों Wire जब कैपेसिटर पे डालेंगे तो हमारा ग्रीन जो रहेगा उसमें टेप लगा देंगे, उसमें किसी भी तरह का Wire का कनेक्शन नहीं होगा, सिर्फ कैपेसिटर का होगा। लेकिन एक कैपेसिटर ब्लैक पे होगा और उसी में एक आपका न्यूट्रल हो जाएगा या फेस हो जाएगा, और एक आपका न्यूट्रल या फेस जो Wire बचता है वो हमारा रेड पे हो जाएगा। तो इस तरह से आप Fan की कॉइल की कंटिन्यूटी करके क्लियर कर सकते हैं कि Fan का कॉइल सही है या ख़राब है।